हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे यानी UPPCL से एक नोटिफिकेशन वायरल हो रहा है और काफ़ी बच्चों के कमेंट आए हैं और पर्सनल कॉल भी आया है, तो इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये किससे संबंधित है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपके नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं उस नोटिफिकेशन पर। तो फ्रेंड्स, ये वो नोटिफिकेशन है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 10 जनवरी 2022 का ये नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा है। कार्यालय मुख्य अभियंता hydel Uttar Pradesh power corporation limited की तरफ से है। और इसका विषय की बात कर लेते हैं friends, Uttar Pradesh power corporation limited एवं सहयोगी कंपनियों के अंतर्गत या स्वीकृत या कार्यरत या रिक्त पदों के संबंधित दिनांक 1/1/2020 का विवरण उपलब्ध कराने के संबंध में। दोस्तों, ये जो ये नोटिफिकेशन था और काफ़ी बच्चों ने ये हमारे पास सेंड किया और दोस्तों काफ़ी बच्चों के कमेंट आए और काफ़ी बच्चों ने ये पूछा क्या सर इससे वैकेंसी का कोई लेना देना है। तो दोस्तों काफ़ी बच्चे इसको लेकर परेशान हो रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें विषय साफ-साफ दिखाई दे रहा है और मैं आपको बता दे, देता हूँ दोस्तों, ये जो प्रबंधक निदेशक मध्यांचल, पूर्वांचल, पश्चिमांचल, दक्षिणांचल और कैस्को लखनऊ, वाराणसी, मेरठ, आगरा, ये सभी के लिए है। समस्त मुख्य अभियंता कॉर्पोरेट कार्यालय उत्तर प्रदेश पालिका लखनऊ। दोस्तों ये सिर्फ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये सिर्फ किसी ने आरटीआई फाइल की है और उसमें आपका रिक्त पदों का ब्यौरा यहाँ पर उनसे UPPCL से मांगा गया है कि कितने आपके स्वीकृत पद हैं, कितने कार्यरत पद हैं, कितने रिक्त पद हैं, ये सब का ब्यौरा आपको इस नोटिफिकेशन के द्वारा मांगा गया है। अब इससे आप ये ना सोचें कि दोस्तों ये वैकेंसी आपकी आ जाएगी। काफ़ी बच्चे ये कमेंट करते हैं कि वैकेंसी सर आएगी या नहीं आएगी। अब दोस्तों ये वैकेंसी का, आ, का तो आने वाला आपको टाइम ही बताएगा, चुनाव के बाद किसकी सरकार बनती है। और बहरहाल ये बात जो वैकेंसी की बात रहेंगी ये चुनाव के बाद में ही आपको देखने को मिलेगी, उससे पहले आपकी कोई वैकेंसी नहीं आने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, महोदय कृपया अवगत कराना है समूह ग एवं घ, घ के अंतर्गत कार्मिक के प्रत्येक तिमाही स्वीकृत कार्यरत रिक्त पदों की सूचना 1/1/2022 की स्थिति के अनुसार कॉरपोरेशन मुख्यालय को तत्काल उपलब्ध करा जाना आवश्यक है। अतः आपसे अनुरोध है कि कृपया अपने डिस्कॉम या इकाई से संबंधित 1/1/2022 तक की स्थिति के अनुसार समूह ग घ के समस्त कार्मिकों के स्वीकृत कार्यरत रिक्त पदों की सूचना दिनांक 12 जनवरी 2022 तक असमय रूप संलग्न प्रारूप पर उपलब्ध कराने हेतु संबंधित को निर्देशित करने का कष्ट करें ताकि सूचना कॉर्पोरेशन मुख्यालय तक समय से प्रेषित की जा सके। अब दोस्तों फाइनली इसका जो ये जो नोटिफिकेशन का क्या क्या उद्देश्य है मैं वो आपको बता देना चाहता हूँ। फाइनली दोस्तों, किसी भी भाई ने हमारे ने आरटीआई फ़ाइल की है और UPPCL से जवाब मांगा है कि समूह ग और घ के अंतर्गत कितने आपके स्वीकृत पद हैं, कितने कार्यरत पद हैं और कितने रिक्त पद हैं, उसका ये वहाँ पर एक मतलब सूचना मांगी गई है। और जैसे ही सूचना प्राप्त हो जाएगी मुख्यालय को, ये कॉरपोरेशन मुख्यालय को जैसे ही सूचना प्राप्त हो जाएगी उसके बाद उनको उनका जवाब दे दिया जाएगा। और दोस्तों जल्द ही ऐसा एक उस एक नोटिफिकेशन आपको जल्द ही देखने को मिलेगा, यानी वो वायरल होगा कि जिस भाई को आईटी के माध्यम से पता चल जाएगा वो उसको सेंड करेंगे तो वो वायरल होगा और उसमें आपका सारा ब्यौरा आपके सामने आ जाएगा, कितने कार्यरत पद हैं, कितने स्वीकृत पद हैं और कितने रिक्त पद UPPCL के समूह ग और घ को लेकर खाली हैं। जल्द ही आप, आपको ये, ये जो नोटिफिकेशन आपको 8 से 10 दिन में जल्द ही आपको देखने को मिल जाएगा। उसमें सारा आपको ब्यौरा मिल जाएगा, कितने पद खाली हैं, कितने स्वीकृत हैं और कितने आपके कार्यरत पद हैं। तो दोस्तों ये सिर्फ काफ़ी बच्चे इसको लेकर कंफ्यूज ना हो कि वैकेंसी आने वाली है। तो दोस्तों अभी वैकेंसी में थोड़ा टाइम लगेगा, चुनाव के बाद ही कुछ प्रक्रियाएं होंगी वैकेंसी को लेकर। और ये एक सिर्फ आरटीआई है, आरटीआई से जवाब मांगा गया है कितने कार्यरत पद हैं और उससे जल्द ही जो नोटिफिकेशन जारी होने वाला है, यानी जो जवाब आएगा वो भी आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगा और उसमें पता लग जाएगा कितने पद विभाग के पास रिक्त पड़े हैं। उसी के बाद उस पर कोई प्रक्रिया हो सकती है। ये 100% नहीं कहा जा सकता कि वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन ये निकाला गया है। ये सिर्फ एक आ, सिर्फ एक आरटीआई से मांगा गया जवाब है। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि ये आरटीआई के लिए मांगा गया एक पत्र है। और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर इस वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video, see you next time.